नमस्कार आप देख रहे हैं तेश खबर 24 और मैं हूँ आपके साथ प्रेयरका रिवजिले में सरकारे स्कूल के सिक्षक के मंदिर जैसे पवित्रस्थान विद्याले की गरिमा को तार-तार कर रहे हैं यहां कुछ सिक्षकों की वज़े से पुरा सिक्षा जगत सर्मसार हो रहा है हैरानी की बात है कि जिन सिक्षकों के कंधों में बच्चों को अच्छे सिक्षा देने की जिम्मेदारी है वही सिक्षक गुरीलत का शिकार है और नसे में चूर नजर आ रहे हैं जोड़ने वाले थोड़ी में जोड़ने वाले थोड़ी में हम क containing जुड़ाये मि memo मेरा अन्मिर कैसी पुर्ड हुआ अटां क्या जोड़ जोड़ जोड़你是 अब जया हमार बोजह लगता है अब लिखता है अब लिखता है आपको अब यहां ड्रिंक करके क्यों आए हम नहीं हमें है पहुते है यह हम आप अच्छो यह मेरा खार यह जयानना है यह रहा है है आप भोजन करें आप भोजन करने रहा है अच्छा मतलब हमके हम कहीं नेकर देना है प्रजाए कि आपको खाते हैं हमारे स्कूल हम आश्ता इसाब लेकिन यहां पी करके आना तो गलत बात है नहीं पीना आप बैठी आप आप बैठी बैठीर आप बैठीर आप बैठे अब आने आप बेटी आप बेटी अब आप बोचन करी। हाँ नहीं पार्डेश को जान नहीं पादेश नहीं हम देश को बंडी जी नहीं जान पादेश मास्टर साहब से यह पर आपके आपके आप जावाद जैने हो तो तु कहा रहा खाया है दरसलेक ऐसा ही मामला जिले के जवा का प्रकास में आया है जहां सास्की या हाई स्कूल जवा में पदस्त सिक्षक नसे में चूर होकर तांडव करते नजर आये हैं बताया गया कि जिस वक्त स्कूल में प्रातना हो रही थी उस वक्त सिक्षक नसे में चूर होकर स्कूल के भीतर बैट कर भोजन कर रहे थे मौकर पर पहुँचे मीडिया कर्मी के साथ 20 सिक्षक अभध्रता करते नजर आये और देख लेने की धमकी भी दी फिलाल सिक्षक की पहचान हाई स्कूल में पदस्त सिक्षक मुन्ना लाल कोल के रूप में की गई है इधर मीडिया दोरा पूशने पर छात्रों ने बताया कि अध्यापक विद्याले में आये दिन सराप्पी कर आते हैं और पढ़ाने का काम कभी कदार ही करते हैं इतना ही नहीं पढ़ाने के लिए कहने पर बच्चों को धमकाते भी हैं बताया गया कि पूर्व में भी सास्की हाई स्कूल जवा के अध्यापक का शराब के नसे में होने का वीडियो वाइरल हो चुका था लेकिन सक्त कारेवाई न होने की वज़े से अभी भी अध्यापकों की दिन चर्या में किसी भी प्रकार का कोई सुधार नहीं हो पा रहा है फिलाल इस मामले में खंड सिक्षा अधिकारी ने जाच कर उच्च अधिकारीयों को अवगत कराने की बात कही है बहराल अब देखना यह होगा कि वज़े विद्याले के अध्यापकों की दिन चर्या में सिक्षा विभाग को सुधार करवा पाता है या इसी तरीके से बच्चों के भविश्य के साथ खिलवार होता रहेगा कि अधिक्या जो आपके द्वारा मुझे बताय जारता है वास्तों में शिक्षा के मंदीर में यह कृत होने ही जिए और अगर ऐसे कोई शिख्षक हैं तो बच्चों को क्या सिक्षा उदेते होंगे यह बड़ा सोचने का मिश्या है और बड़ा ही निन्हानी कारी जाए